Hey everyone, welcome to new class of child psychology. आज का हमारा टॉपिक है Maslow's Heirerchy of Needs. और अगर अभी तक आपने Child psychology वाली पिछली वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके एक बार उसे भी ज़रूर देख लें, जिससे कि साइकोलॉजी का पार्ट आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाए। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो अब बात करते हैं Maslow's Heirerchy of Needs की। मैस्लो ने सबसे पहले 1943 में हायरार्की ऑफ नीड्स प्रपोज की थी और इसे क्या बोला जाता है, मोटिवेशनल थ्योरी इन साइकोलॉजी। और इसके बाद इन्होंने time to time hierarchy of needs की रिफाइनमेंट करते रहे। तो ये क्या है, फाइव टायर मॉडल है ऑफ ह्यूमन नीड्स का। और स्टार्टिंग में जब इन्होंने ये थ्योरी दी तो उन्होंने क्या बोला कि हायरार्की में हमें क्या करना है, इंडिविजुअल को जो लोअर नीड्स हैं उनको पहले फुलफिल करना है, तब ऊपर की तरफ जाना है। जैसे कि ये क्या आ गई उनकी फाइव टायर मॉडल आ गया या फिर हायरार्की ऑफ नीड्स आ गई, जिसमें सबसे पहले क्या, कौन सा लेवल आ गया, सबसे पहले आ गया physiological needs, then safety needs, उसके बाद आ गई बिलोंगिंगनेस एंड लव नीड्स, फिर आ जाएंगी esteem needs and last one is self actualization. तो इन्होंने क्या किया, इन लेवल्स को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहले दो लेवल क्या थे, बेसिक नीड्स थी, और उसके बाद वाले दो लेवल क्या आ गए, साइकोलॉजिकल नीड्स आ गई and then self fulfilment needs आ गई। तो उन्होंने क्या बोला कि हमें क्या करना है, सबसे पहले पहले वाले लेवल को फुलफिल करना है, then हमें क्या चलना है, एक सीक्वेंस में ऊपर की तरफ जाना है। अगर फिजियोलॉजिकल नीड्स की बात करें तो ये क्या है, बायोलॉजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं हर एक ह्यूमन बीइंग की उसके सर्वाइवल के लिए। जैसे कि क्या आ गया, air, food, drink, shelter, clothing, warm, sex and sleep. तो अगर हम क्या करते हैं, ये सारी नीड्स अच्छे से सेटिस्फाई नहीं होती हैं तो जो ह्यूमन बॉडी है वो अच्छे से फंक्शन नहीं कर सकती है। मान लो अगर क्या होगा, हमें सांस लेने को ऑक्सीजन ना मिले तो क्या हम जिंदा रह सकते हैं? आंसर होगा नहीं। या फिर मान लो आप क्या करते हो, बहुत लंबे टाइम तक भूखे रहते हो, तो आप क्या करोगे, आपकी जो एक्साइटमेंट है भूख के लिए, फूड के लिए, वो उतनी ही ज़्यादा क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो मैस्लो ने क्या चीज़ बोली कि जितने टाइम तक हम क्या करेंगे, इन नीड्स को कंट्रोल करके रखेंगे, ये नीड्स उतना ही ज़्यादा क्या होती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी। और जो फिजियोलॉजिकल नीड्स हैं वो क्या हैं, वो ह्यूमन बीइंग की प्राइमरी नीड्स हैं। अगर ये नीड्स सेटिस्फाई होती हैं हर एक इंडिविजुअल की, उसके बाद ही पर्सन क्या सोचेगा, नेक्स्ट वाले लेवल पे जाने के बारे में सोचेगा। ठीक है, इसीलिए इनको क्या बोला गया है, बेसिक नीड्स में इंक्लूड किया गया है फिजियोलॉजिकल नीड्स को। उसके बाद आते हैं बेसिक नीड्स में सेफ्टी नीड्स। अब अगर पर्सन क्या करता है, उसकी फिजियोलॉजिकल नीड्स पूरी हो जाती हैं, उसको अच्छे से खाना मिल रहा है भरपेट, उसको पानी मिल रहा है पीने को, अ, सांस लेने के लिए ऑक्सीजन मिल रही है, तो वो क्या सोचेगा, अब सिक्योरिटी और सेफ्टी के बारे में सोचेगा कि मेरे पास एक अच्छा घर होना चाहिए, मेरे पास पैसा होना चाहिए, बैंक बैलेंस होना चाहिए, मेरे पास एक अच्छी नौकरी होनी चाहिए। इन सब चीज़ों के बारे में वो क्या सोचेगा, इन फिजियोलॉजिकल नीड्स के फुलफिल होने के बाद सोचेगा। ठीक है, नॉर्मली हम भी क्या करते हैं, ज-, अगर हमें खाना नहीं मिल रहा है अच्छे से पेट भर के, तो क्या हम एक अच्छे घर के बारे में या बैंक बैलेंस के बारे में या अपनी सेफ्टी के बारे में सोचेंगे? नो, हमें क्या चाहिए, हमें सबसे पहले खाना चाहिए। अगर वो अच्छे से मिलता है तब हम बाकी चीज़ों के बारे में सोचेंगे कि अब हमारे पास अच्छे कपड़े होने चाहिए पहनने को, रहने के लिए एक अच्छा घर होना चाहिए। इसीलिए मैस्लो ने क्या किया है, फिजियोलॉजिकल नीड्स और बेसिक नीड्स को क्या, सेफ्टी नीड्स को बेसिक नीड्स में इंक्लूड किया है। अब अगर ये लेवल अच्छे से सेटिस्फाई होते हैं तब पर्सन नेक्स्ट लेवल की तरफ जाता है जो है लव नीड्स। अब उसकी अच्छे से फिजियोलॉजिकल और सेफ्टी नीड्स फुलफिल हो गई हैं तो थर्ड लेवल है कौन सा, लव नीड्स। अब उसे क्या चाहिए, उसे ये चीज़ फील होगी कि मुझे एक पार्टनर की ज़रूरत है, मुझे फ्रेंडशिप की ज़रूरत है, मुझे ट्रस्ट की ज़रूरत है, मुझे अफेक्शन चाहिए या फिर लव चाहिए। ठीक है, तो अभी तक क्या है, मैस्लो ने यही बोला कि अगर हमें क्या चाहिए, चलना है एक सीक्वेंस में नीचे से ऊपर की तरफ जाना है। उसके बाद नेक्स्ट लेवल है एस्टीम नीड्स। ये फोर्थ लेवल आ जाएगा मैस्लो की हायरार्की में, जिसे मैस्लो ने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। फर्स्ट कैटेगरी है एस्टीम फॉर वन सेल्फ, जिसमें पर्सन क्या सोचेगा कि उसे कुछ अचीव करना है, उसे इंडिपेंडेंट बनना है। और सेकंड आ जाएगा द डिज़ायर फॉर रेपुटेशन और रिस्पेक्ट फ्रॉम अदर्स। क्या सोचेगा पर्सन कि मेरी जो सोसाइटी है वो रिस्पेक्ट करे, मेरी एक सोसाइटी में रेपुटेशन हो।
और मैस्लो ने बोला कि ये सबसे ज़्यादा चीज़ चिल्ड्रन और एडोलसेंट्स में देखी जाती है। उन्हें चाहिए कि दूसरे उनकी क्या करें, रिस्पेक्ट करें। जबकि हमारी सोसाइटी में नॉर्मली बच्चों की बात करें या एडोलसेंट्स की बात करें, उन्हें किस तरह ट्रीट किया जाता है कि ये तो बच्चे हैं, इन्हें क्या रिस्पेक्ट चाहिए। बट एक्चुअल में बच्चे क्या एक्सपेक्ट करते हैं दूसरों से या अडल्ट से कि अडल्ट्स उनकी क्या करें, रिस्पेक्ट करें, उन्हें बच्चों की तरह ना सोच के अडल्ट्स की तरह देखें। Then last one level is self actualization needs. ये क्या है, हाईएस्ट लेवल है मैस्लो की हायरार्की में। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का क्या मतलब हो गया, ये हो गया आत्मबोध। आत्मबोध से मतलब हुआ कि पर्सन जो कैपेबल है कुछ करने में, वो सारी चीज़ें कर पाता है या कर लेता है। ठीक है, हर एक पर्सन की अलग-अलग कैपेबिलिटी है, अलग-अलग इंटरेस्ट हैं। तो अगर मैं किसी चीज़ में कैपेबल हूँ और वो मैं सारी चीज़ें कर लेती हूँ, तो मतलब मैंने क्या किया, लास्ट वाले लेवल को मैं अच्छे से सेटिस्फाई किया, क्रॉस कर लिया। ठीक है, तो आपके जो इंटरेस्ट होंगे, आपकी जो कैपेबिलिटी है, अगर वो सारी चीज़ें कर पाने में आप सफल हो जाते हो, मतलब आप हाईएस्ट लेवल पे पहुँच गए हो और उसको भी अच्छे से आपने क्रॉस कर लिया है मैस्लो हायरार्की में। ठीक है, तो ये आगे फाइव टायर मॉडल आ गया या फाइव लेवल्स आ गए मैस्लो हायरार्की में। बट बात करें तो इन्होंने क्या किया, मैस्लो ने अलग-अलग टाइम पे रिफाइनमेंट की है अपनी मोटिवेशनल थ्योरी की या हायरार्की ऑफ नीड्स की। सबसे पहले उन्होंने 1943 में दिया था, देन 1954 में, एंड लास्ट में कब दिया उन्होंने, 1987 में। 1987 में उन्होंने क्या रिफाइनमेंट की, उन्होंने बोला कि पीछे वाली, अ, जो रिफाइनमेंट थी, अ, अ, इस थ्योरी के बारे में, उनमें मैं एक चीज़ में गलत था। मैंने ये चीज़ बोली थी कि हमें क्या करना है, एक सीक्वेंस में इन लेवल को क्रॉस करना है, नीचे से ऊपर से ऊपर की तरफ जाना है। बट हर इंडिविजुअल के अपने अपने इंटरेस्ट हैं, अपनी अलग नीड्स हैं, तो अपने इंटरेस्ट और नीड के अकॉर्डिंग क्या कर सकता है पर्सन, इन लेवल्स को क्रॉस कर सकता है, इन लेवल्स को फुलफिल कर सकता है। तो मान लो अगर वो क्या करना चाहे, पहले सेफ्टी नीड्स को फुलफिल करना चाहे, उसके बाद फिजियोलॉजिकल नीड्स को फुलफिल करना चाहे, तो ये टोटली पर्सन पे डिपेंड है। और 1970 में इन्होंने क्या किया, इनमें तीन लेवल और इंक्लूड कर दिए, जिसमें एक आ गया कॉग्निटिव जो हमारे संज्ञान से रिलेटेड है, उसके बाद आ गया एस्थेटिक लेवल जो सौंदर्य से रिलेटेड हो गया, and last one is transcendence level.
जिसका क्या मतलब हो गया, श्रेष्ठता से मतलब हो गया। ओके, तो मेनली हमें क्या करना है, फाइव टायर मॉडल ही कंसीडर करके चलना है। और अगर इसके बाद क्वेश्चन आता है कि और कौन से लेवल को बाद में इंक्लूड किया गया हायरार्की ऑफ नीड्स में, तो वो आ गया cognitive, aesthetic and transcendence levels आ गए। ठीक है, और डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे, अ, अ, जो रिफाइनमेंट की गई, तो मेनली जो रिफाइनमेंट की गई थी 1943 में, 1954 में, 1987 में आ गई। ये आ गया मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड्स, जो क्या है, मोटिवेशनल थ्योरी ऑफ साइकोलॉजी है। So that's all for today. Thank you for watching and please do subscribe for more videos.